Hello friends, welcome back. Ancient history of India या भारत के प्राचीन इतिहास के लेक्चर नंबर सात में आपका स्वागत है। मुझे उम्मीद है अभी तक के हमारे पिछले छह लेक्चर्स आपको पसंद आए होंगे और उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए, उस सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज का जो हमारा ये इंपॉर्टेंट लेक्चर है, ये बेसिकली लेक्चर है lecture number six. Lecture number six था कॉइनेज पे, लेक्चर नंबर फोर और फाइव थे कि वो कौन से इंपॉर्टेंट सोर्सेज ऑफ history हैं जो हमें history को रिकंस्ट्रक्ट करने में, उनके बारे में इंफॉर्मेशन बेसिकली इकट्ठी करने में, चाहे वो ट्रैवलर्स हों, चाहे वो बुक्स हों, चाहे वो बुद्धिस्ट लिटरेचर हो, चाहे वो जैना लिटरेचर हो, चाहे वो संगम लिटरेचर हो, चाहे संस्कृत हो, प्राकृत हो, etcetera etcetera etcetera. Chapter number six में हमने आपको बताया कि किस तरीके से कॉइन्स एक important source of historical reconstruction की तरह एक्ट कर सकते हैं। और आज के लेक्चर में हम जो आपको बताएंगे वो बेसिकली बताएंगे कि इससे पहले कि सिविलाइजेशंस एग्जिस्ट में आना शुरू हुई, Human evolution कैसे हुआ, मतलब कि किस तरीके से हमसे पहले चाहे वो एप्स हों चाहे होमिनिड्स हों, उनका एवोल्यूशन कैसे हुआ, उनका एवोल्यूशन ग्लोबल लेवल पर कैसे हुआ और उनका एवोल्यूशन इंडियन सबकॉन्टिनेंट के कॉन्टेक्स्ट में किस तरीके से लगातार आगे होता रहा। दोस्तों, तो आज का जो लेक्चर है लेक्चर नंबर सेवन, ये हमारा बेस्ड होगा स्टोन एज पर, खासतौर से old stone age, जिसमें हम पेलियोलिथिक एज और मेसोलिथिक को काफी डिटेल में कवर करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, लेक्चर नंबर सेवन और लेक्चर नंबर एट ऐसे टॉपिक्स हैं जिन पे अगर आप चाहें, अगर आप एक एक साइट को एनालाइज करने लग जाएं तो इसमें आप कई लेक्चर्स बना सकते हैं। मुझे लगता है हमने इस पे एक बैलेंस्ड व्यू लिया है। इतनी इंफॉर्मेशन हम आपको देने की कोशिश करेंगे जो आपकी समझ के लिए, आपकी समझ के साथ साथ आपके एग्जाम के लिए सफिशिएंट हो, इनफ हो। अगर किसी को बहुत डिटेल में जानने में इंटरेस्ट है, जिज्ञासा है, तो ऑफ कोर्स इसके जो सोर्सेज हैं आप उनको पढ़ सकते हैं। और जब Ancient History की हमारी पूरी सीरीज शुरू हो जाएगी और अगर आप लोगों की डिमांड होगी तो हम इस पर्टिकुलर टॉपिक पे एक सप्लीमेंटल वीडियो भी रिलीज कर सकते हैं दोस्तों। तो lecture number seven, lecture number eight, lecture number seven हमारा होगा कि old stone age पे, और लेक्चर नंबर एट इसी को आगे बढ़ाते हमारा होगा Neolithic age and Chalcolithic cultures पे। और उसके बाद लेक्चर नंबर नाइन जो हमारा होगा वो स्टार्ट करेगा हमारी पहली सिविलाइजेशन, The Harappan civilization, the Indus Valley civilization पे, और उसके बाद ancient history will take its own sweet course और लगातार आगे बढ़ती ही चली जाएगी दोस्तों। तो आइए शुरू करते हैं लेक्चर नंबर सात। लेक्चर नंबर सात का जो मेन रेफरेंस डॉक्यूमेंट है वो है हमारी आर एस शर्मा की India's ancient past. Lecture number सात और लेक्चर नंबर आठ दोनों इसी बुक पे प्राइमरीली बेस्ड हैं दोस्तों। तो अगर आपको रेफरेंस बुक एक लेनी है तो आप आर एस शर्मा के इंडियाज एंशिएंट पास्ट को रेफर कर सकते हैं। और जैसे जैसे हम डिटेल्ड Ancient History में जाएंगे तो फिर जैसा हमने शुरुआत में कहा, हम कॉम्बिनेशन यूज करेंगे आर एस शर्मा के साथ साथ उपेंद्र सिंह की a history of ancient and early medieval India दोस्तों। तो चलिए बढ़ते हैं लेक्चर नंबर सात की तरफ। अगर हम अर्थ की बात करें, दुनिया की बात करें, तो कितनी पुरानी होगी अर्थ? एक वाइल्ड गैस लगा के देखिए सर, पांच हजार साल पुरानी, दस हजार साल पुरानी, पचास हजार साल पुरानी, एक लाख साल पुरानी, इससे पुरानी तो क्या होगी? तो अर्थ हमारी 4600 मिलियन ईयर्स पुरानी है, 4600 मिलियन ईयर्स पुरानी है हमारी अर्थ। और जो अर्थ का क्रस्ट है, क्योंकि अर्थ में डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स हैं, अर्थ का कोर पार्ट मेंटल है, फिर क्रस्ट है। क्रस्ट बेसिकली हमें बताता है जो डिपॉजिट्स हैं, मतलब ऊपरी जो लेयर्स हैं अर्थ की, जिसको क्रस्ट बोलते हैं, चार स्टेजेस हैं। और इन चौथी स्टेज को, फोर्थ स्टेज को कहा जाता है, जो सबसे ऊपर की लेयर है अर्थ की, जिसको आज हम देख सकते हैं, इसको कहा जाता है क्वाटरनरी, क्वाटरनरी। और इस क्वाटरनरी को दो एपोक्स में डिवाइड किया जाता है। पहला प्लेस्टोसीन, जिसको आइस एज भी कहा जाता है, और दूसरा होलोसीन, जिसको post ice age. Ice age जब खत्म हो गई, एनवायरनमेंट थोड़ा वार्म होने लग गया, थोड़ा ज्यादा कंड्यूसिव हो गया बेसिकली ह्यूमन लाइफ के लिए, प्लांट लाइफ के लिए, तो उसको कहते हैं हम होलोसीन पोस्ट आइस एज। तो जो पहला एपो है, जो प्लेस्टोसीन है, ये बेसिकली लास्ट हुआ हमारा 2 मिलियन बीसी से 12,000 बीसी तक दोस्तों। और जो सेकंड एपो है हमारा, तो जाहिर सी बात है जहां पहला एपो हमारा खत्म हुआ 12,000 बीसी, वहां से शुरू होता है जिसका नाम है होलोसीन या पोस्ट आइस एज, और आज तक भी चला आ रहा है। तो मैं आपसे पूछूं, आज प्लेस्टोसीन आइस एज है या होलोसीन पोस्ट आइस एज है? तो ऑब्वियस आंसर, आज होलोसीन पोस्ट आइस एज चल रही है।
जब 12000 बीसी से आज की तारीख तक होलोसीन पोस्ट आइस एज चल रही है, लाइफ फिर हमारी अर्थ पे कब शुरू हुई? 12000 बीसी, उससे पहले, उसके बाद में। लाइफ अगर हम देखें तो इस धरती पर, अर्थ पर लगभग 3500 मिलियन ईयर्स पहले शुरू हो चुकी थी। तो अर्थ कितनी पुरानी है? 4600 मिलियन ईयर्स पुरानी। लाइफ कब शुरू हुई? 3500 मिलियन ईयर्स पहले। और शुरुआत में जो लाइफ हुई अर्थ पे, जाहिर सी बात है इंसान तो बाद में आए, सबसे पहले क्या आएंगे? सबसे पहले आएंगे आपके एनिमल्स, सबसे पहले आपके आएंगे प्लांट्स, या पहले प्लांट्स, एनिमल्स, अंडा या मुर्गी। ह्यूमंस कि फिर इंसान कब आए? ह्यूमंस अर्थ पे बेसिकली दिखाई पड़ते हैं, जो भी आर्कियोलॉजिकल एविडेंस है उसके हिसाब से, प्री प्लेस्टोसीन एज में। और प्री प्लेस्टोसीन एज से लेके अर्ली प्लेस्टोसीन एज तक उसको माना जाता है कि ह्यूमंस अपीयर हुए अर्थ पर। बहुत सारे जो इनिशियल ह्यूमंस हैं उनको कहा जाता है होमिनिड्स। और ये होमिनिड्स शुरुआत में कहां रहते होंगे? एशिया में, इंडिया में, यूरोप में, अमेरिका में, नॉर्थ अमेरिका में, साउथ अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में, रशिया में, साइबेरिया में। तो सबसे पहले जो होमिनिड्स थे, ऐसा माना जाता है कि इनकी शुरुआत हुई हमारे सदर्न और ईस्टर्न अफ्रीका से। और कितने दिन पहले? लगभग 6 मिलियन ईयर्स अगो, मतलब 60 लाख साल पहले। सबसे पहले होमिनिड्स हुए हमारे कहां पर? Southern and eastern Africa. और कितने दिन पहले? 6 मिलियन ईयर्स अगो दोस्तों। तो ये हमारी बात हो गई कि अर्थ हमारी 4600 मिलियन ईयर्स अगो पुरानी है, लाइफ लगभग स्टार्ट हुई हमारी 3500 मिलियन ईयर्स अगो, और ह्यूमंस हमें दिखाई दिए pre Pleistocene and early Pleistocene में। और पहले जो होमिनिड्स थे, जिनको ह्यूमंस जिसको हम कह सकते हैं, ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स जिनमें कुछ थी, वो हमारी साउथ अफ्रीका, ईस्टर्न अफ्रीका में लगभग 6 मिलियन ईयर्स अगो। जो शुरुआती ह्यूमंस थे, जिनको हम अर्लीएस्ट ह्यूमंस भी बोलते हैं, कैसे थे? जैसे आज हम लोग दिखाई देते हैं, मैं दिखाई देता हूं, आप दिखाई देते हैं, नहीं। जो अर्लीएस्ट ह्यूमंस थे ये रिसेंबल करते थे एप्स से।
और एप्स की शुरुआत रफली कब हुई? एप्स की शुरुआत रफली 30 मिलियन ईयर्स अगो, 30 मिलियन साल पहले। और ह्यूमंस सबसे पहले कब हुए जिनको होमिनिड्स कहा जाता था? 6 मिलियन ईयर्स अगो। तो एप्स जैसे कैरेक्टरिस्टिक्स थे जो अर्लीएस्ट ह्यूमंस थे, शुरुआती ह्यूमंस जिनको हम कह सकते हैं। और फिर जो अर्लीएस्ट ह्यूमंस थे, होमिनिड्स थे, उनका डेवलपमेंट होता गया साल के बाद साल, साल के बाद साल, सेंचुरी के बाद सेंचुरी। और फिर बर्थ हुआ एक क्रिएचर जो कि माइलस्टोन माना जाता है। और क्या नाम होगा इसका? इसका नाम था ऑस्ट्रेलोपिथिकस। ऑस्ट्रेलोपिथिकस का बेसिकली बर्थ या एडवेंट होना एक मोमेंटस स्टेप था when it comes to evolution of human line. तो शुरुआती दौर में एप्स कैरेक्टरिस्टिक्स, उसके बाद ऑस्ट्रेलोपिथिकस। और ऑस्ट्रेलोपिथिकस का अगर आप लिटरल मीनिंग ले लें तो इसका लैटिन वर्ड है, इसका मतलब है सदर्न एप, दक्षिणी एप। ऐसी क्या खास बात थी कि हम आज ऑस्ट्रेलोपिथिकस के बारे में कहते हैं कि एक बहुत इंपॉर्टेंट माइलस्टोन था Human evolution में ऑस्ट्रेलोपिथिकस का जन्म लेना या आना, क्योंकि ऑस्ट्रेलोपिथिकस पहला ऐसा इवॉल्व्ड क्रिएचर समझा जाता है जिसमें दोनों टाइप के कैरेक्टरिस्टिक्स, जिसमें एप्स लाइक कैरेक्टरिस्टिक्स और जिसमें ह्यूमंस के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हमको दिखाई पड़ना शुरू हो जाते हैं। कितना पुराना होगा ऑस्ट्रेलोपिथिकस? एप्स कितने पुराने थे? 20 मिलियन, 50 मिलियन, 10 मिलियन। एप्स थे लगभग 30 मिलियन ईयर्स। ऑस्ट्रेलोपिथिकस जिसमें कुछ फीचर्स एप्स के और कुछ फीचर्स अब ह्यूमंस के दिखने लग गए, ये था five and half to 1.5 million years, साढ़े पांच से लगभग डेढ़ मिलियन ईयर्स पहले। जो ऑस्ट्रेलोपिथिकस था बाइपीडल था, बाइपीडल का मतलब है दोनों पैरों से चल सकता था, पॉट बेलीड था। उसके बाद दिमाग जो ब्रेन केस जिसको क्रेनियम भी बोलते हैं, थोड़ा छोटा था, थोड़ा क्या काफी छोटा था। क्या साइज क्या वॉल्यूम रहा होगा? लगभग 400 क्यूबिक सेंटीमीटर्स। तो आप कहेंगे सर 400 क्यूबिक सेंटीमीटर्स आप छोटा क्यों कह रहे हैं? अभी वेट फॉर सम टाइम, हम आपको बताएंगे जैसे ह्यूमन लाइन इवॉल्व होती गई तो complexity of thought, complexity of processes की वजह से लगातार यह देखा गया है कि ह्यूमन का ब्रेन केस लगातार बढ़ता ही चला गया। ऑस्ट्रेलोपिथिकस क्यों एक माइलस्टोन रहा? क्योंकि पहला ये क्रिएचर देखा गया जिसमें एप्स के साथ साथ कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स ह्यूमन लाइक भी देखने को मिले दोस्तों। क्लियर है? और क्या ब्रेन साइज रही? लगभग 400 क्यूबिक सेंटीमीटर्स। अब ह्यूमंस किस ग्रुप के हैं when it comes to line of evolution? तो ह्यूमंस हमारे शुरुआत से लेके आज तक होमिनिड लाइन ऑफ एवोल्यूशन कहा जाता है, और ऑस्ट्रेलोपिथेकस को सबसे लास्ट, सबसे अंतिम प्री ह्यूमन होमिनिड कहा जाता है। मतलब ऑस्ट्रेलोपिथेकस में क्योंकि ह्यूमन लाइक कैरेक्टरिस्टिक्स दिखने लग गए थे, जैसे बाइपेडल, बाइपेडल दोनों पैरों से चलना, pot bellied, brain case develop होना शुरू हो गया, ये कैरेक्टरिस्टिक्स ह्यूमंस के एवोल्यूशन की तरफ इंडिकेट करना शुरू कर देते हैं। तो ये लास्ट प्री ह्यूमन होमिनिड था और इसीलिए इसको प्रोटो ह्यूमन भी कहा जाता है, मतलब ह्यूमन से जस्ट पहले, ह्यूमन से जस्ट पहले proto human Australopithecus, apes as well as humans. जो पहला इंपॉर्टेंट ह्यूमन या होमो रहे जो ह्यूमन से और ज्यादा रिसेंबल करते थे या जिसको फर्स्ट ह्यूमन कहा जा सकता है, उनका नॉमेनक्लेचर है होमो हैबिलिस, होमो हैबिलिस। और कहां मिले? ये मिले हमें सदर्न एंड ईस्टर्न अफ्रीका। कितने टाइम पहले? लगभग two to one and half million years ago. अच्छा, होमो हैबिलिस का मतलब क्या है? होमो हैबिलिस का मतलब है हैंडी और स्किलफुल मैन, मतलब ऐसा मैन जिसमें दिमाग हो, स्किल हो कुछ करने की। और ऐसा क्यों कहा जाता है? क्या स्किल था होमो हैबिलिस के पास जिसकी वजह से इसको first important homo, first important human कहा जाता है? Australopithecus last basically proto human था, उसके बाद फर्स्ट ह्यूमन, फर्स्ट होमो हमारा होमो हैबिलिस हुआ, क्योंकि ये पहला हमको Human evolution में क्रिएचर मिला जो स्टोन्स को तोड़ तोड़ कर, उनको शार्प कर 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 टूल्स की तरह बेसिकली काम में लेता था, मतलब अपना दिमाग यूज करता था। ऐसा नहीं कि सीधा एक पत्थर मिला, स्टोन मिला, उसको मैंने फेंका, उसको जलाया, कुछ किया, उसको ब्रेक करके, ब्रेक करने से क्योंकि उसकी एजेस क्या हो जाएंगी, शार्प हो जाएंगी। जब एजेस शार्प होंगी तो उसको आप काटने के, छीलने के, जंगल साफ करने के, बहुत सारी चीजों में, मारने के, हंटिंग के लिए, बहुत सारी चीजों में आप उसको यूज कर सकते हैं। माइंड अप्लाई करना शुरू कर दिया, स्किल डेवलप करना शुरू कर दिया। इसलिए Homo habilis, skillful man, southern Africa to eastern Africa, Two to one and half million years ago. और जहां जहां होमो हैबिलिस की बोन्स मिली हैं, उन बोन्स के साथ साथ हमें ये फ्रैक्चर्ड, टूटे हुए, तोड़े गए पत्थर भी साथ में मिले हैं। इसका मतलब कि जहां जहां होमो हैबिलिस हैबिटेट करते होंगे, चाहे वो साउथ अफ्रीका हो या ईस्टर्न अफ्रीका हो, हर जगह उन्होंने जो स्किल था अपना पत्थर को तोड़ के, ब्रेक करके, शार्प एजेस को यूज करने का, हर जगह इन्होंने इस कल्चर को ट्रांसपोर्ट अपने साथ किया। अब 400 क्यूबिक सेंटीमीटर ब्रेन साइज थी, क्रेनियम साइज थी ऑस्ट्रेलोपिथेकस की। अब होमो हैबिलिस तो उसका भी एडवांस वर्जन है, तो क्या साइज हो गया होगा? रफली 500 टू 700 सेंटीमीटर। तो देखिए जैसे जैसे ह्यूमन इवॉल्व हो रहे हैं, ब्रेन साइज, क्रेनियम कैपेसिटी उसका धीरे धीरे बढ़ रहा है। तो दूसरा इंपॉर्टेंट स्टेप था होमो हैबिलिस के बाद, वो था होमो इरेक्टस। होमो इरेक्टस की अगर आप डेटिंग देख लें, होमो हैबिलिस की क्या डेटिंग थी? Two and half to one and half million years. Homo erectus Homo habilis के थोड़ा सा बाद में आया, 1.8 to 1.6 million years ago. और होमो इरेक्टस में क्या चीज थी? 400 क्यूबिक सेंटीमीटर क्रेनियम कैपेसिटी थी ऑस्ट्रेलोपिथेकस की, उससे इवॉल्व हुआ हमारा होमो हैबिलिस। होमो हैबिलिस की होगी लगभग 500 टू 700 क्यूबिक सेंटीमीटर्स। और नेक्स्ट जो इवोल्यूशन हमारा हुआ होमो इरेक्टस, इनकी क्रेनियम कैपेसिटी और भी बढ़कर हो गई 1200 टू 2000 क्यूबिक सेंटीमीटर्स। इसका मतलब कि जो होमो इरेक्टस तक इवॉल्व होते होते 1.8 टू 1.6 मिलियन ईयर्स अगो ज्यादा effectively, efficiently human like characteristics, human like skills, human like thought processes, human like nervous system develop होना शुरू हो गया। और ये अलाउ करने लग गया ह्यूमन या होमो इरेक्टस को कि जो आसपास का एनवायरनमेंट है उसको चेंज कर सके। मतलब अगर उसको लग रहा है कि मुझे ठंड लग रही है तो लेदर की मैं कहीं से अरेंजमेंट करूं ताकि ठंड से बचाव कर सकूं। मुझे लग रहा है मुझे कुछ खाना है तो मैं हंट कर सकूं। मुझे लग रहा है मुझे ठंड लग रही है तो मैं उसका इलाज कर सकूं। मुझे लग रहा है जंगल मुझे साफ करने हैं, फ्रैक्चर्ड स्टोन से उसको काट सकूं। Application of mind and the ability to modify the environment around, ये हमको देखने को मिला Homo erectus. So Homo habilis first human, first important human. Homo erectus उसका next advanced version, cranium capacity 1200 to 2000 cubic centimetres. तो ये तो बात हुई कि ग्लोबली ह्यूमंस कैसे इवॉल्व हुए। सबसे पहले अर्थ, 4600 मिलियन ईयर्स अगो, फिर लाइफ 3500 मिलियन ईयर्स अगो। सबसे पहले एप्स, एप्स कितने पुराने और कहां सबसे पहले मिले दोस्तों? तो एप्स हमें मिले सबसे पुराने, सबसे पहले South Africa and Eastern Africa. कितने दिन पहले? 30 मिलियन ईयर्स अगो। उसके बाद एवोल्यूशन में सबसे पहला इंपॉर्टेंट स्टेप क्या रहा, जिसको प्रोटो ह्यूमन भी कहा जाता है, Australopithecus, 400 cubic centimetre, bipedal, pot bellied, 400 cubic centimetre, small brain case. Human से पहले, जस्ट पहले। उसके बाद humans, Homo habilis 2 to one and half million years ago, fractured pieces of stone, जहां इनकी बोन्स वहां पे स्टोन्स भी साथ में, दिमाग लगाना शुरू कर दिया, 500 टू 700 क्यूबिक सेंटीमीटर्स। उसके बाद होमो हैबिलिस इवॉल्व हुए होमो इरेक्टस में, कहां? अगेन वहीं southern Africa, eastern Africa, रफली 1.8 to 1.6 million years ago. Brain case 1200 to 2000 cubic centimeters. Human like thought process, human like effectiveness, human like efficiency, human like ability to change or modify the environment around. अब इंडिया की बात कर लें कि सर ये तो कहानी आपने सुना दी कि दुनिया में हमको Human evolution कैसे कैसे मिला, आप इंडिया का बताइए, इंडिया में क्या रहा, इंडिया में क्या मिला? तो दोस्तों आज तक इंडिया में हमें Human evolution से रिलेटेड आर्कियोलॉजिकली या फॉसिल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा चीजें नहीं मिल पाई हैं, लेकिन कुछ फॉसिल्स हमें इंडिया या इंडियन सब, इंडिया का मतलब मैं जब भी इंडिया कहूं Ancient History में तो उसका मतलब क्या होगा? इंडियन सब कॉन्टिनेंट। इंडियन सब कॉन्टिनेंट में हमको कई स्कल फॉसिल्स मिले हैं, खासतौर से जो शिवालिक हिल्स हैं, शिवालिक हिल्स है हमारे इंडिया और पाकिस्तान के बीच में हम शेयर करते हैं, यहां पे हमको कई स्कल, स्कल फॉसिल्स मिले और ये स्कल फॉसिल्स हमें मिले पोटवार प्लेटो, पोटवार प्लेटो जो कि पंजाब और सिंध जो प्रोविंस है बेसिकली पाकिस्तान का। और किस टाइप के रॉक में ये मिले? सैंडस्टोन में। और इन स्कल्स को जो हमें पोटवार प्लेटो या शिवालिक हिल्स के अंदर या शिवालिक रेंज में मिले, इनको क्या नाम दिया गया है? बहुत इंटरेस्टिंग नेम है, रामापिथिकस एंड शिवापिथिकस। और ये दोनों जो हैं इसमें कुछ तो होमिनिड लाइक फीचर्स हैं, लेकिन ज्यादातर फीचर्स अब ऐसा लगता है कि जो एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं, साइंटिस्ट हैं, आर्कियोलॉजिस्ट हैं, उन सबका बेसिकली एक कॉमन अंडरस्टैंडिंग हो गया है कि कुछ ह्यूमन लाइक फीचर्स देखने को मिले, लेकिन ज्यादा जो फीचर्स रामापिथिकस और शिवापिथिकस में जो हमको देखने मिले, जो कि लिमिटेड फॉसिल एविडेंस हमें इंडियन सबकॉन्टिनेंट में मिला है, और कहां मिले हैं दोनों? शिवालिक हिल्स, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, जो पंजाब सिंध प्रोविंस है पाकिस्तान की, पोटवार प्लेटो में ज्यादा फीचर्स एप से मैच करते हैं। इसीलिए शिवापिथिकस और रामापिथिकस को अभी ह्यूमंस में क्लासिफाई नहीं किया गया है। रामापिथिकस फीमेल मानी जाती हैं, लेकिन चाहे रामापिथिकस हो या शिवापिथिकस हो, दोनों को सेम ही लाइन ऑफ एवोल्यूशन या सेम ही ग्रुप में रखा गया है। दोस्तों, इनके इक्विवेलेंट क्या हमें दुनिया में कहीं और सिमिलर टाइप के फीचर के Human evolution के क्रिएचर्स क्या हमें मिले हैं? ग्रीस, ग्रीस में हमें लगभग 10 मिलियन इयर्स ओल्ड फॉसिल्स मिले हैं और उन्हीं के बेसिस पे जो हमारी डेटिंग हुई है, रामापिथिकस हो या शिवापिथिकस हो, जो Potwar plateau, Punjab province, Shivalik hills में मिले हैं, ग्रीस में जो हमें फॉसिल्स मिले हैं उन्हीं को बेस बनाते हुए इनकी जो बेसिकली डेटिंग हुई है वो लगभग 2.2 million years old, Ramapithecus Sivapithecus 2.2 million years old. अब चलिए हमें मिल गए पोटवार प्लेटो इंडियन सबकॉन्टिनेंट में, लेकिन बाकी सबकॉन्टिनेंट का क्या? तो ऐसा लगता है कि शिवालिक रेंज के अलावा ये हमें क्रिएचर्स या इनके बेसिकली एविडेंस इंडियन सबकॉन्टिनेंट में और कहीं नहीं मिले दोस्तों। इसीलिए इनको कहा जाता है शिवालिक कैटेगरी ऑफ होमिनिड्स, और इनका एक्सटेंट बहुत ही लिमिटेड समझा जाता है क्योंकि कहीं और अभी तक फॉसिल नहीं मिले। हो सकता है आने वाले समय में मिल जाए तो कहानी शायद चेंज हो जाए। तो इसका मतलब ये शिवालिक एरिया में एवोल्यूशन हुआ और शायद उसी लिमिटेड स्पेस में कहीं ना कहीं ये एक्सटिंक्ट हो गए, खत्म हो गए। अब थोड़ा हम आते हैं नीचे, तो नर्मदा रिवर, नर्मदा एमपी एक जगह है हथनोरा। हथनोरा में एक कंप्लीट होमिनिड स्कल मिला है।
1982 में। और जब इस स्कल को बेसिकली एनालाइज किया गया है तो ऐसा लगता है कि ये स्कल किससे मैच करता होगा, Australopithecus, Homo habilis, Homo erectus. तो नर्मदा हथनोरा एमपी में जो फॉसिल मिला है फुल स्कल, ये ऐसा लगता है कि ये मैच करता है होमो इरेक्टस को, जिसको कि सबसे एडवांस अभी तक हमने होमिनिड देखा है। इसकी क्रेनियल कैपेसिटी कितनी है? 1200 से 1200 टू 2000 क्यूबिक सेंटीमीटर्स। और होमो इरेक्टस, होमो इरेक्टस मतलब इरेक्टस मतलब खड़े होना, अपराइट ह्यूमन भी कहा जाता है, ऐसा शुरुआत में लगा। लेकिन जब बाद में इसको और एनालाइज किया गया तो इसको अब क्लासिफाई किया गया है, रिकॉग्नाइज किया गया है आर्किक होमो सेपियंस की तरह, आर्किक होमो सेपियंस। अब चलिए, बात हो गई एप्स की, फिर बात हुई ऑस्ट्रेलोपिथेकस की, फिर बात हुई होमो हैबिलिस की, फिर बात हुई होमो इरेक्टस की। अब गाड़ी को आगे बढ़ाते हुए हम चलते हैं होमो सेपियंस की तरफ। तो होमो सेपियंस के फॉसिल्स इंडिया में और कहीं नहीं मिले हैं दोस्तों, लेकिन अगर हम साउथ में चले जाएं सब कॉन्टिनेंट में, तो श्रीलंका, वहां पर एक जगह है फाहिन, एक केव है, वहां पर लगभग 34,000 साल पुराने 34,000 इयर्स ओल्ड फॉसिल्स मिले हैं। और उनको देख के लगता है कि हंटिंग और फोरेजिंग लाइफ, मतलब घास फूस पे, जंगलों पे और एनिमल्स को हंट करके अपनी लाइफ को जीने वाले वहां पे ह्यूमन क्रिएचर्स शायद रहा करते होंगे। और ये जो फॉसिल्स मिले हैं 34,000 years old in Sri Lanka in cave Fahien, ये बेसिकली बिलोंग करते हैं late Pleistocene and early Holocene periods. तो जो फाइन केव है, ऐसा लगता है कि ये शायद अपर पेलियोलिथिक साइट है पूरे इंडियन सबकॉन्टिनेंट में। जो आर्टिफैक्ट्स हैं रफली 31,000 इयर्स ओल्ड। जो मॉडर्न ह्यूमंस हैं उनको एस्टिमेट किया गया है कि वो रफली 34,000 इयर्स ओल्ड या पहले डेवलप हुए होंगे, इवॉल्व हुए होंगे। अब आप सोचिए, पोटवार प्लेटो में हमें मिले रामापिथिकस एंड शिवापिथिकस, लेकिन एप्स लाइक कैरेक्टर्स शायद ज्यादा हैं compare to human like characters. उसके बाद नर्मदा में हमें मिले होमो इरेक्टस, जिसको अब कहा जाता है आर्किक होमो सेपियंस। उसके अलावा हमें Human evolution से रिलेटेड बहुत फॉसिल्स अभी इंडियन सबकॉन्टिनेंट पर नहीं मिल पाए हैं।
लेकिन श्रीलंका में हमें केव फाहीन में मिले हैं। अब जरा सोच के देखिए, सबसे पुराने ह्यूमंस हमें कहां मिले थे globally? South Africa and East Africa. India में या इंडियन सबकॉन्टिनेंट में कहां मिले? श्रीलंका में। तो अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि हमारे यहां जो ह्यूमन फॉसिल्स मिले हैं वो अफ्रीका के मुकाबले या अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के मुकाबले बहुत नए हैं, बहुत लेट टाइम के मिले हैं, तो कहीं ना कहीं से ऐसा लगता है कि ये माइग्रेट हुए होंगे, क्योंकि एवोल्यूशन ऐसे ही होता है। कहां से माइग्रेट हुए होंगे? वेस्ट इंडिया से, नॉर्थ इंडिया से, ईस्ट इंडिया से, साउथ इंडिया से। हो सकता है बहुत सारे लोगों को लगे सर जाहिर सी बात है हमारा वेस्ट इंडिया पूरा कनेक्टेड है इधर यूरोप एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा, तो मोस्ट लाइकली नॉर्थ इंडिया से आए होंगे, बाद के इन्वेडर्स भी नॉर्थ इंडिया से आए। लेकिन जो एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं, साइंटिस्ट हैं, आर्कियोलॉजिस्ट हैं, इससे आप अग्री करें या ना करें, उनका मानना है क्योंकि पुराने टाइम में पूरा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट भी जो कोस्ट लाइन थी वो इंडियन सब कॉन्टिनेंट के साथ पूरी तरह ज्वाइंट थी, जुड़ी हुई थी। तो स्टार्ट हुआ हमारा अफ्रीका में एवोल्यूशन, चाहे वो साउथ अफ्रीका हो, ईस्टर्न अफ्रीका हो, इस कोस्ट लाइन के सहारे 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 चलते हुए चलते हुए चलते हुए साउथ इंडिया से हो सकता है इनका अराइवल हुआ हो। यह बहुत क्लियर है कि इनका अराइवल नॉर्थ इंडिया से नहीं हुआ। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बात कर लें कि जो पेलियोलिथिक एज है इसकी कितने स्टेजेस हैं, कितने फेजेस हैं। तो जो पेलियोलिथिक एज है, स्टोन टूल्स किस टाइप के यूज होते थे उसके बेसिस पे इसको तीन फेजेस में बांटा गया है। जो इसका पहला फेज है इसको कहा जाता है अर्ली और लोअर पेलियोलिथिक। सेकंड फेज को कहा जाता है सेकंड मिडिल पेलियोलिथिक, और जो थर्ड फेज है थर्ड अपर पेलियोलिथिक। तो पहला फेज अर्ली और lower palaeolithic, second phase middle palaeolithic और थर्ड फेज अपर पेलियोलिथिक। अब जो बोरी आर्टिफैक्ट्स मिले हमें महाराष्ट्र में, उनको भी स्टडी किया जा रहा है, उस पर जब ज्यादा इंफॉर्मेशन मिलेगी तो हो सकता है डेट्स कुछ चेंज हो जाएं। बट आप भी जानना चाह रहे होंगे कि सर पेलियोलिथिक की जो एजेस हैं उसके हिसाब से ये जो तीन आपने अलग-अलग फेजेस बताए कब से कब तक एग्जिस्ट करते थे। तो जो पहला फेज था जिसको अर्ली या लोअर पेलियोलिथिक कहा जाता है, मतलब जो सबसे डीपर मैं जिसे कहूंगा, ये था 600,000, मतलब 6 लाख साल से लेके 150,000, 1.5 लाख साल बीसी।
और जो सेकंड फेज था 150,000, डेढ़ लाख साल से लेकर 35,000 बीसी। और जो थर्ड फेज है जिसको अपर पेलियोलिथिक कहा जाता है, जो सबसे ऊपर के लेयर मैं कहूंगा, ये है 35,000 बीसी से 10,000 बीसी। लेकिन 35,000 साल से लेके 1500 बीसी, मतलब बिटवीन 35,000 बीसी एंड 1500 बीसी, जो टूल्स यूज होते थे, स्टोन टूल्स यूज होते थे, उन टूल्स के आधार पे हमने क्लासिफाई किया कि अगर इस टाइप के टूल होंगे तो ये इस फेज को बिलोंग करेंगे, इस टाइप के टूल्स होंगे तो इस फेज को बिलोंग करेंगे, इस टाइप के टूल्स होंगे तो इस फेज को बिलोंग करेंगे। अब आप सोच रहे होंगे ऐसा क्यों, टूल्स क्या? भाई उस वक्त तो टूल्स आयरन के तो होते नहीं थे, क्योंकि आयरन इंडस्ट्री तो अभी डेवलप नहीं हुई, कॉपर के नहीं होते थे, मेटल के नहीं होते थे, तो किसके होंगे जो नेचुरली अवेलेबल रिसोर्सेज हैं। और पत्थर से इजीली मिलने वाली चीज अबेंडेंस में, जिसको आप इजीली मॉडिफाई कर सकें, यूज कर सकें, शार्प कर सकें, तोड़ सकें, बांध सकें, फेंक सकें, कहां मिलेगी? हर नदी के किनारे, हर पहाड़ में, जमीन पर, हर जगह तो मिल जाएगा। तो जब आप एक पर्टिकुलर टाइप के टूल्स यूज करते थे, मतलब आपकी जो इकोनॉमी होगी, आपका जो सबसिस्टेंस होगा, कैसे आप जीवन यापन करते हैं, कैसे जीते हैं जिंदगी, उसका भी एक स्टाइल होगा। आपने टूल्स चेंज किए तो इसका मतलब आपका सोचने का तरीका, आपका जीने का तरीका, आपका सोशल हायरार्की, वो भी अपने आप चेंज हो जाएगा। फिर आपने और ज्यादा एडवांस टूल्स यूज किए, मतलब हो सकता है अब आप और ज्यादा चीजें करने के कैपेबल हों, तो उससे आपकी इकोनॉमी पे फर्क पड़ेगा, आप खाना कैसे इकट्ठा करते हैं, खाते हैं, उस पर फर्क पड़ेगा, आपके सोशल सिस्टम क्या है उस पर फर्क पड़ेगा, आप रहते कैसे हैं उस पर फर्क पड़ेगा, आप ट्रैवल कैसे करते हैं उस पर फर्क पड़ेगा। तो टूल्स किस टाइप के हैं स्टोन्स के, उस हिसाब से हम लोगों ने पैलियोलिथिक एज को डिवाइड किया है। तो ये जो सेकंड और जो थर्ड स्टेज है, basically middle palaeolithic and upper palaeolithic between 35,000 to 1500 BC, इसमें हमें दोनों टाइप के टूल्स, चाहे वो मिडिल हो चाहे अपर पैलियोलिथिक एज हो, दोनों टाइप के टूल्स हमें डेक्कन प्लेटो मतलब सदर्न इंडिया में दोनों टाइप के टूल्स का मिक्सचर हमको देखने को मिला है। तो ये पॉसिबिलिटी है कि दोनों टाइप के टूल्स कोएग्जिस्ट करते हों, दोनों टाइप के कल्चर्स कोएग्जिस्ट करते हों। अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं, हमने तीनों फेज बता दिया, अब एक एक फेज के बारे में बात करते हैं कि सर लोअर पैलियोलिथिक और द जिसको बोलते हैं अर्ली स्टोन एज क्या था। तो जो लोअर पैलियोलिथिक है या अर्ली स्टोन एज है, ये जो आइस एज था उसका ज्यादातर पार्ट को कवर करता है। कैसे कवर करता होगा भाई, हमने ही तो कहा कि जो फर्स्ट फेज है that is between 600,000 years to 150,000 years, मतलब 6 लाख बीसी से डेढ़ लाख बीसी तक का जो फेज है वो हमारा फर्स्ट फेज है। तो इसीलिए जो अर्ली स्टोन एज है अफ्रीका में ऐसे लगता है कि लगभग टू मिलियन ईयर्स अगो ये स्टार्ट हो गई होगी। लेकिन इंडिया में कब स्टार्ट हुई? अफ्रीका में तो two million years ago, India आते आते ये काफी लेट इंडिया पहुँची। टू मिलियन ईयर्स का मतलब है बीस लाख साल पहले। इंडिया में आई लगभग छह लाख साल पहले, सिक्स हंड्रेड थाउजेंड ईयर्स अगो। अब जो बोरी जो साइट है महाराष्ट्र में, वो ऐसा लगता है कि ये सबसे पुरानी लोअर पेलियोलिथिक साइट मिली है, और उसी के आधार पे जो ये सिक्स हंड्रेड थाउजेंड ईयर्स का हमको लगता है कि जो हमारी old stone age है या लोअर पेलियोलिथिक जो कल्चर है इंडिया में, जो टू मिलियन ईयर्स अफ्रीका में स्टार्ट हो गया था, पहुँचते पहुँचते सिक्स हंड्रेड थाउजेंड ईयर्स के बाद ही स्टार्ट हो पाया इंडियन सब कॉन्टिनेंट में। ये बोरी साइट जो महाराष्ट्र में मिली है उससे हमें पता चलता है। चलिए, तो ये तो बात हो गई कि किस टाइप की ये बेसिकली स्टेज है, फेज है, किस टाइप के टूल यूज होते होंगे। तो जैसा मैंने कहा टूल्स के ऊपर डिपेंड करता है पूरी सिविलाइजेशन, सोसाइटी, कल्चर्स। तो लोअर पैलियोलिथिक या old stone age में जो प्राइमरी टूल हुआ करता था वो हुआ करता था हैंड एक्सेस, मतलब हाथ की कुल्हाड़ी, hand axes, cleavers and choppers. Hand axes, cleaver, cleavers and choppers, ये तीन मेन टूल हुआ करते थे old stone age के। तो जो एक्सेस इंडिया में मिली हैं ये काफी सिमिलर हैं, चाहे आप वेस्टर्न एशिया देख लें, चाहे आप यूरोप देख लें और चाहे आप अफ्रीका देख लें। तो इससे क्लियर पता चलता है कि अफ्रीका से ये शायद सिविलाइजेशन स्टार्ट हुई, सिविलाइजेशन इन द सेंस कि Human evolution स्टार्ट हुआ, एक टूल टाइप डेवलप हुआ, माइग्रेट करता हुआ वो पहुँचा यूरोप, यूरोप के बाद बेसिकली पहुँचा एशिया, एशिया के बाद पहुँचा वो इंडिया या इंडियन सब कॉन्टिनेंट में। अब स्टोन टूल्स को आप यूज कर सकते हैं चॉपिंग के लिए, डिगिंग के लिए, खोदने के लिए या स्किनिंग के लिए, एनिमल्स को हंट करके उनकी स्किन को निकालने के लिए। तो जो अर्ली स्टोन एज है वो हमें मिले हैं साइट्स सोन रिवर, जिसको सोहन भी बोला जाता है, पंजाब जो कि पाकिस्तान का एक प्रोविंस है। बहुत सारी साइट्स हमें कश्मीर और जो राजस्थान का थार डेजर्ट है यहां पर भी देखने को मिली है दोस्तों। लोअर पैलियोलिथिक टूल्स यूपी के बेलन वैली, और राजस्थान के थार डेजर्ट में डीडवाना, यहां पे हमें लोअर पैलियोलिथिक टूल्स काफी लार्ज अमाउंट्स में मिले हैं। थोड़ी सी बात डीडवाना की हो जाए, डीडवाना में सिर्फ लोअर पैलियोलिथिक टूल्स ही नहीं मिले हैं, लेकिन लोअर पैलियोलिथिक के साथ जो मिडिल पैलियोलिथिक और अपर पैलियोलिथिक एजेस हैं उनके भी मिक्स होकर टूल्स मिले हैं। अगर आप महाराष्ट्र में चिरकी नेवासा साइट देख लें तो 2000 से भी ज्यादा टूल्स हमें मिले हैं लोअर पैलियोलिथिक के। इसी तरीके से आप देख लें आंध्रा में नागार्जुन कोंडा एक इंपॉर्टेंट साइट है, या आप caves and rock shelters, rock shelters देख लें आप, भीमबेटका भोपाल बहुत इंपॉर्टेंट बहुत फेमस साइट है, भोपाल के पास भीमबेटका, जहां पर इनफैक्ट आपको सिर्फ लोअर पैलियोलिथिक ही नहीं बट कि उसमें आपको मिडिल पैलियोलिथिक, अपर पैलियोलिथिक के भी मिक्स्ड टूल्स मिले हैं। तो ये जो केव्स हैं, रॉक शेल्टर्स हैं भीमबेटका, ये किस लिए यूज में आती थी? भीमबेटका में ऐसा लगता है जो केव्स या रॉक शेल्टर्स मिले हैं ये सीजनल कैंप्स हुआ करते होंगे कि भाई बारिश के टाइम पे इंसान अपना आके वहां पे सेटल हो गया, छुप गया अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए। जब क्लियर हुआ, ठंड क्लियर हुई, फिर बाहर गया, हंट किया, अपना काम किया, फिर उन केव्स में आ गया। जो सेकंड हिमालयन इंटरग्लेशिएशन था, जबकि एनवायरमेंट थोड़ा कम ह्यूमिड हो गया, क्योंकि जाहिर सी बात है ग्लेशिएशन होगा, जब बर्फ जमेगी तो एनवायरमेंट लेस ह्यूमिड हो जाएगा, क्योंकि सारी नमी तो बर्फ जमने में लग जाएगी। तो उस वक्त हमें large amount of hand axes मिले हैं। अर्ली स्टोन एज और लोअर पैलियोलिथिक के मेन टूल्स हैं हमारे hand axes, cleavers and choppers. Clear है सबको? आगे बढ़ा जाए। अब हम चलते हैं बेसिकली कि जो लोअर स्टोन एज के जो लोग थे, किस टाइप की इकोनॉमी होती होगी, कैसा अपना खाना इकट्ठा करते होंगे, कैसे जीते होंगे। ज्यादातर समझा जाता है कि लोअर स्टोन एज के लोग फूड गैदरर्स थे, कि इधर गए, यहां कुछ खाना मिला इकट्ठा कर लिया, यहां कुछ खाना मिला इकट्ठा मिल लिया, कुछ फ्रूट्स इकट्ठे कर लिए, कुछ हो सकता है एनिमल इकट्ठे कर लिए होंगे। और उसके अलावा स्मॉल गेम हंटिंग, मतलब जो छोटे जानवर होंगे उनका बेसिकली हंटिंग, और कुछ फिश मिल गई वाटर बॉडीज से या कुछ बर्ड्स मिल गई। जो अर्ली स्टोन एज हैं इनको आप एसोसिएट कर सकते हैं होमो सेपियन ग्रुप से। होमो सेपियंस को हम भी बेसिकली बिलोंग करते हैं। तो ये बात हो गई हमारी लोअर पैलियोलिथिक एज या लोअर स्टोन एज की। अब हम मूव करते हैं next phase which is Middle palaeolithic age. So middle palaeolithic industries, industries का मतलब किस टाइप के टूल्स हमें मिले, क्योंकि टूल्स के बेसिस पे तो सारा क्लासिफिकेशन होगा। तो जो मिडिल पैलियोलिथिक इंडस्ट्रीज हैं, इनमें ज्यादातर जिस टाइप के टूल्स मिले, जैसा लोअर पैलियोलिथिक या अर्ली स्टोन एज में हमें क्या मिले थे, हैंड एक्सेस, क्लेवर्स, चॉपर्स। उसी तरीके से जो नेक्स्ट लेयर है, बाद की लेयर है, कब से कब तक, 150,000 बीसी टू 35,000 बीसी, उसमें जो मेनली टूल्स मिले हमें मिले फ्लेक्स या स्टोन के छोटे छोटे पीसेस, छोटे छोटे पीसेस। और ये इंडिया में बहुत ज्यादा स्केल पे मिले, बहुत अलग अलग एरियाज में हमें देखने को मिले हैं। अब हर रीजन में थोड़ा सा रीजनल वेरिएशन मिलेगा, हो सकता है राजस्थान में जो मिले हैं थोड़ा डिफरेंट टाइप के हों, महाराष्ट्र में डिफरेंट टाइप के हों, साउथ इंडिया में डिफरेंट टाइप के हों, ईस्ट में चले जाएं थोड़े डिफरेंट टाइप के हों, लेकिन primarily blades, points, borers, scrapers, इन सभी अल्टीमेटली फ्लेक टाइप के टूल्स, स्मॉल पीस, छोटे पीसेस, ये डिनोट करते हैं आपके मिडिल पैलियोलिथिक एज या इंडस्ट्रीज को। तो जो ज्योग्राफिकल होराइजन है कि भाई किस किस जगह हमको ये टूल्स मिले, तो ज्यादातर साइट्स मिडिल पैलियोलिथिक की वहीं मिली जहां पर हमें इससे पहले वाली पुराने वाली लोअर पैलियोलिथिक की साइट्स देखने को मिली हैं। रिवर नर्मदा हो, तुंगभद्रा रिवर हो, यूपी की बेलन वैली हो जो कि विंध्यास में है, यहां पे हमें स्टोन टूल्स और एनिमल फॉसिल्स, चाहे वो कैटल हो, चाहे डियर हो, हिरन हो, इनके लार्ज अमाउंट्स में देखने को मिले हैं दोस्तों। तो ये जो रिमेन्स मिले हैं नर्मदा, तुंगभद्रा या फिर बेलन वैली, ये लोअर या मिडिल स्टोन एजेस के बारे में ही इंडिकेट करते हैं। और जैसा मैंने कहा, बहुत सारी साइट्स, चाहे भीमबेटका हो, वहां पे मिक्स इंडस्ट्रीज मिली हैं कि लोअर पैलियोलिथिक की हैंड एक्सेस भी मिली हैं, आपको फ्लेक टूल्स भी बेसिकली मिले हैं स्मॉल पीसेस के, स्मॉल स्टोन्स के, जो कि मिडिल पैलियोलिथिक एज को रिप्रेजेंट करते हैं। अब हम चलते हैं लास्ट फेज या फिर next phase, upper palaeolithic phase. Upper palaeolithic की कब से कब तक? 35,000 years to 10,000 years. तो जो अपर पैलियोलिथिक फेज है, इसकी इंडिया में 566 साइट्स मिल चुकी हैं। ये डेटा हो सकता है पुराना भी हो दोस्तों, इसके बाद और डिस्कवरीज भी हो सकती हैं, सो द नंबर्स में चेंज, बट रफली 5 टू 600 की रेंज में अपर पैलियोलिथिक की साइट्स इंडिया या इंडियन सबकॉन्टिनेंट में देखने को मिली हैं। और ये ज्यादातर साइट्स इस वजह से डेवलप हुई क्योंकि जब अपर पैलियोलिथिक फेज आया तो एनवायरमेंट थोड़ा सा वार्म हो गया, जो लास्ट आइस एज थी अब वो खत्म होने लगी, एनवायरमेंट वार्म होने लगा। अब एनवायरमेंट वार्म होगा तो प्लांट्स ग्रो करना शुरू करेंगे, प्लांट्स ग्रो करना शुरू करेंगे तो एनिमल्स भी हैबिटेट करना शुरू करेंगे, और जब थोड़ा सा वार्म एनवायरमेंट होगा तो ग्रासलैंड्स डेवलप होंगे। तो जब लार्ज ग्रासलैंड्स डेवलप होने लगे कि आइस एज, बर्फीला समय, जो बर्फ जम रही थी वो खत्म होने लगा, एनवायरमेंट वार्म होने लगा, ग्रासलैंड्स डेवलप होने लगे, एनिमल्स आने लगे, तो उस वक्त के ग्रासलैंड्स की जहां पे प्रेजेंस रही होगी वहां पर अपर पैलियोलिथिक साइट्स को, फेज को देखा गया है। वर्ल्ड कॉन्टेक्स्ट में देखें तो अपर पैलियोलिथिक का जो मेन टूल टाइप जिसको कहा जाता है वो है फ्लिंट इंडस्ट्रीज, और जो मॉडर्न टाइप के मैन है Homo sapiens sapiens, middle Palaeolithic Homo sapiens, upper Palaeolithic हम लोग होमो सेपियंस सेपियंस टाइप के लोग एसोसिएट किए जाते हैं। एक बार क्विक रिकैप, तो कितने फेजेस हैं पैलियोलिथिक में? Lower Palaeolithic, middle Palaeolithic, upper Palaeolithic. Lower Palaeolithic 600,000 to 150,000, middle Palaeolithic 150,000 to 35,000 and upper Palaeolithic 35,000 to 10,000 BC या ES। लोअर पैलियोलिथिक में कौन से टाइप के tool? Hand axes, choppers, cleavers. Middle Palaeolithic में किस टाइप के tools? Basically flakes, small pieces. और अपर पैलियोलिथिक में किस टाइप के टूल्स? फ्लिंट्स। मिडिल पैलियोलिथिक में किस टाइप के लोग? होमो सेपियंस। और अपर पैलियोलिथिक में किस टाइप के लोग? Modern type, modern humans, Homo sapiens sapiens. India की अगर हम बात कर लें तो इंडिया में हमको ब्लेड्स, बुरीन्स हमको मिलती हैं आंध्र प्रदेश में, कर्नाटक में, महाराष्ट्र में, सेंट्रल एमपी में, सदर्न यूपी में, झारखंड में और झारखंड के आसपास के इर्द गिर्द इलाकों में। जो केव्स हैं, रॉक शेल्टर्स हैं, अपर पैलियोलिथिक में, अपर पैलियोलिथिक एज से रिलेटेड हमको मिली है भीमबेटका, जो कि भोपाल से लगभग 40-45 किलोमीटर दूर है एमपी में। तो वहां पे हमको मिडिल पैलियोलिथिक की भी इंडस्ट्रीज मिली, लोअर पैलियोलिथिक की इंडस्ट्रीज भी मिली और अपर पैलियोलिथिक की असेंबलेज भी हमको मिली है। तो जो अपर पैलियोलिथिक असेंबलेज है, लार्ज फ्लेक ब्लेड्स, लार्ज बड़ी साइज की लार्ज फ्लेक ब्लेड्स जिनको फ्लिंट भी कहा जाता है, ब्लेड्स, ब्यूरिन्स एंड स्क्रेपर्स, ये बेसिकली कैरेक्टराइज करती हैं। ये हमको गुजरात की जो सैंड ड्यून्स हैं या मोन्स हैं, वहां पर भी अपर लेयर्स में हमको काफी मात्रा में मिली हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये तो बात रही कि पेलियोलिथिक फेज, पेलियोलिथिक फेज में कौन-कौन से डिफरेंट फेजेस थे, चाहे वो लोअर पेलियोलिथिक हो, मिडिल पेलियोलिथिक हो, अपर पेलियोलिथिक हो। अब पेलियोलिथिक के बाद जो नेक्स्ट फेज आया सिविलाइजेशनल या ह्यूमन डेवलपमेंट में, इससे पहले कि दुनिया में इंक्लूडिंग इंडिया में कोई भी सिविलाइजेशन डेवलप होना शुरू हो, वो है मीजोलिथिक एज। और मीजोलिथिक एज के जो लोग थे उस वक्त का जो कल्चर था, ह्यूमंस थे, ह्यूमिनिड्स थे, वो जनरली थे हंटर्स एंड हर्डर्स। मतलब आप जाके हंट करेंगे और अपना इकट्ठा करके रख लेंगे। पेलियोलिथिक में ज्यादातर हंटर्स भी थे और उसके अलावा फुराजिंग, मतलब सिर्फ घास फूस पे या स्मॉल गेम हंटिंग, छोटे एनिमल्स को हंट करने वाले लोग देखने को मिले हैं। तो जो अपर पेलियोलिथिक एज है वो एंड हो जाती है जब हमारी आइस एज एंड होती है। कब? 10,000 बीसी। तो आइस एज की एंडिंग के साथ हमारी लोअर से मिडिल से अपर पेलियोलिथिक एज, जो फाइनल पेलियोलिथिक एज है, वो 10,000 इयर्स पे खत्म हो जाती है। और जब आइस एज खत्म होगी तो एनवायरनमेंट कैसा हो जाएगा? थोड़ा वार्म हो जाएगा, थोड़ा सा ह्यूमिड भी हो जाएगा, क्योंकि जब आइस मेल्ट होगी, पानी आएगा, एनवायरनमेंट में मॉइस्चर जाएगा। तो जो प्लेस्टोसीन एज है, कई सारी उसमें आइस एजेस हमको देखने को मिली हैं दोस्तों। और ये अलग-अलग आइस एजेस हैं, ये कोइंसाइड करती हैं पेलियोलिथिक एज। वर्ल्ड कॉन्टेक्स्ट में लगभग from 2 million years ago to 12,000 BC। और ये 12,000 बीसी, 10,000 बीसी के आसपास वर्ल्ड कॉन्टेक्स्ट में एनवायरनमेंट आइस एज खत्म, एनवायरनमेंट वार्म एंड रेनी बनना शुरू हो जाता है, ग्रासलैंड्स डेवलप होना शुरू हो जाते हैं, एनिमल्स हैबिटेशन स्टार्ट हो जाता है। तो ये जो क्लाइमेटिक चेंजेस हैं, आइस एज जब खत्म हुई, अलग-अलग आइस एजेस का खत्म हुआ, पेलियोलिथिक एज खत्म हुई, तो जब आइस एज खत्म होगी, क्लाइमेट अपना चेंज होगा, तो उसकी वजह से उसके फ्लोरा और फौना, मतलब कि किस टाइप के पेड़ हैं, ट्रीज हैं, किस टाइप के एनिमल्स हैं, किस टाइप के ग्रासेस हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा, ये भी उसके साथ चेंज होने लग जाएंगी। और जब ये चेंज होने लग जाएंगी तो जो ह्यूमन है वो इन चीजों को अपनी फेवर में एक्सप्लॉइट करना शुरू कर देगा, इनका फायदा उठाना शुरू कर देगा कि जब भाई बारिश अच्छी खासी हो रही है, वेजिटेशन अब डेंस हो गया है, ऐसा नहीं कि जब पहले आइस एज थी पूरा बर्फ में कुछ नहीं था, सिर्फ बर्फ ही बर्फ, बर्फ ही बर्फ। जैसे आप चले जाएं बहुत सारे एरियाज में, आप नॉर्थ सिक्किम चले जाएं, हिमालयाज में चले जाएं, तो आइस की वजह से कुछ डेवलप ही नहीं हो पाता। आप लेह लद्दाख चले जाएं, one of the coldest deserts of the world. तो फिर adequate rainfall, humidity, dense vegetation, forest और इन क्लाइमेटिक चेंजेस को ह्यूमन ने अपने फेवर में यूज करना शुरू कर दिया। तो जो इंटरमीडिएट स्टेज थी स्टोन एज कल्चर की, वो स्टार्ट हुई लगभग 9000 बीसी। स्टोन एज कल्चर की पहली स्टेज हो गई हमारी पैलियोलिथिक, लगभग नाइन टेन थाउजेंड बीसी के आसपास खत्म होती है, अपर पैलियोलिथिक। वहां से हम टेक ओवर करते हैं मीजोलिथिक एज, रफली 9000 बीसी के आसपास। इंटरमीडिएट स्टेज भी इसको बोलते हैं। इंटरमीडिएट क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये वो स्टेज है जो हमारी पैलियोलिथिक, जो आइस एजेस हैं, और हमारी जो नियोलिथिक, नियोलिथिक वो स्टेज है जिसमें ह्यूमंस ने, इंसान ने एग्रीकल्चर बेसिकली शुरू कर दी थी। और जब एग्रीकल्चर स्टार्ट हो गई तो उसने फिर जगह बनाई ह्यूमन सिविलाइजेशन के पनपने के लिए, डेवलप होने के लिए। जब आप एग्रीकल्चर करेंगे तो आप सेटल लाइफ जीने लग जाएंगे, फिर आप घर बनाना शुरू कर देंगे, आपके पास एक्सेस होगा तो आप ट्रेड शुरू कर देंगे, आप ट्रेवल शुरू कर देंगे, एक कल्चर डेवलप हो जाएगा, सोशल स्ट्रक्चर बन जाएगा। लेकिन नियोलिथिक एज आने से पहले और पैलियोलिथिक एज के बाद जो ये बीच का पोर्शन है 9000 बीसी से रफली, इसको कहते हैं मीजोलिथिक एज। ये जोड़ता है हमारी पैलियोलिथिक एज, जो कि ज्यादातर आइस एजेस थी, जिसमें हमारा लोअर पैलियोलिथिक, मिडिल पैलियोलिथिक और अपर पैलियोलिथिक, जिसमें एक्सेस, फ्लिंट्स, एटसेट्रा एटसेट्रा, और नियोलिथिक जिसकी हम अगले लेक्चर में बात करेंगे। इन दोनों के बीच में मीजोलिथिक एज। जो मीजोलिथिक एज के लोग थे वो generally hunting, fishing, food gathering, इन चीजों पर डिपेंडेंट थे अपना लाइफ सस्टेन करने के लिए। और जैसे जैसे मीजोलिथिक एज के लोग डेवलप और होते गए तो ये जो हंटिंग था, ये जो फिशिंग था, ये जो गैदरिंग था, ये फिर धीरे धीरे डेवलप होने लगा डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स, मतलब जानवरों को पालने के लिए। वो जानवर कोई भी हो सकता है जिसको आपको लगता है काम में मेरे आ जाएगा, मिल्क के लिए काम में आ सकता है, मीट के लिए काम में आ सकता है, उसके अलावा ट्रांसपोर्टेशन के लिए काम में आ सकता है, घरेलू कामों के लिए काम में आ सकता है। सो डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल कब शुरू हुआ? बाद लेटर मीजोलिथिक एज में। जो पहले तीन ऑक्यूपेशन थे, चाहे वो हंटिंग हो, फिशिंग हो, फूड गैदरिंग हो, ये तो पैलियोलिथिक एज में भी हुआ करते थे।
तो जो नई चीज है डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स, ये एक नई शुरुआत हुई मीजोलिथिक में। जो मीजोलिथिक का एंड था या नियोलिथिक कल्चर का स्टार्ट था, उसके आसपास domestication of animal basically start हुआ। तो इस वजह से मीजोलिथिक एज को एक ट्रांजिशनल फेज कहा जाता है when it comes to mode of subsistence which led to animal husbandry. So animal husbandry का कॉन्सेप्ट स्टार्ट हुआ वो मीजोलिथिक एज में ही शुरू हुआ दोस्तों। अब टूल्स की बात कर ले, मीजोलिथिक का जो कैरेक्टरिस्टिक टूल्स हैं उनको कहा जाता है microliths. Mesolithic microliths, make sense? याद करने के लिए आसान। सो मीजोलिथिक एज माइक्रोलिथ्स, माइक्रो का आप नाम से समझ सकते हैं, माइक्रो मतलब छोटे टूल्स। अपर पेलियोलिथिक में कैसे थे? लॉन्ग ब्लेड्स, फ्लिंट्स, फ्लिंट्स। तो मीजोलिथिक में small tools, microliths, tiny tools. और मीजोलिथिक साइट्स हमें मिली हैं राजस्थान में, सदर्न यूपी में, सेंट्रल और ईस्टर्न इंडिया में। उसी के अलावा जो रिवर कृष्णा है, इनके रिवर बैंक्स पे भी हमको साउथ इंडिया में मीजोलिथिक साइट्स मिली हैं। जो एक बड़ी फेमस साइट है मीजोलिथिक की, वो है राजस्थान में बागौर। बहुत अच्छे इसका एक्सकेवेशन हुआ है और काफी डिस्टिंक्टिव माइक्रोलिथिक इंडस्ट्री। और माइक्रोलिथिक इंडस्ट्री किस टाइप के टूल से बनी हुई है? माइक्रोलिथ्स या फिर टाइनी टूल्स, स्मॉल टूल्स। उसके साथ साथ हंटिंग, पैस्टोरलिज्म मतलब जानवरों को चराना, बांधना एटसेट्रा, ये सब चीजें हमको मिली हैं। तो ये जो बागौर साइट है राजस्थान की, ये लगभग 5000 इयर्स के रफली तब से इसका डेटिंग लगभग हुआ है। उसी तरीके से आदमगढ़ देख लें आप एमपी में और राजस्थान का बगौर देख लें, यहां पे डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल हमको पहली बार दिखाई पड़ता है। तो रफली अगर आप इसकी डेटिंग देख लें कि भाई इंडियन सब कॉन्टिनेंट में डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल मतलब जानवरों का कब पालना पोसना, उनको अपने पास रखना शुरू हुआ, तो रफली 5000 बीसी मुझे लगता है एक, एक, एक रीजनेबल डेट हम कह सकते हैं कि हमारा मीजोलिथिक खत्म हो रहा है, नियोलिथिक स्टार्ट होने वाला है। और जो प्लांट्स का कल्टीवेशन है वो रफली, तो पहले डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स या कल्टीवेशन ऑफ प्लांट्स, पहले क्या हुआ होगा? कल्टीवेशन ऑफ प्लांट्स रफली 7000 टू 6000 बीसी। और कहां पे मिला हमें ये? राजस्थान में एक पुरानी लेक हुआ करती थी, सांभर लेक, जो कि सॉल्ट लेक, वहां पे नमक बेसिकली बनाया जाता था। अब तो मुझे लगता है एक्सटिंक्ट हो गई है। वहां पे जो हमको साइट्स मिली है उनसे कल्टीवेशन ऑफ प्लांट्स का इंडिकेशन है लगभग 7000 टू 6000 बीसी।
जो हमको साइट्स मिली है इंडिया में मेसोलिथिक, वो थोड़ी सी लिमिटेड मिली हैं और कुछ ही का हम प्रॉपरली डेटिंग भी कर पाए हैं। तो जो मेसोलिथिक कल्चर है वो 9000 बीसी से स्टार्ट हुआ और रफली इससे पहले कि नियोलिथिक स्टार्ट हो 4000 बीसी तक लगातार ये चलता रहा। और मीजोलिथिक ने ही जो नियोलिथिक कल्चर है जिसमें एग्रीकल्चर अब आ जाएगी डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल के साथ, उसके लिए जगह बनाई। Palaeolithic, Mesolithic and Neolithic. Palaeolithic हो गए हमारी 600,000 से लेके 10,000 तक रफली। मीजोलिथिक हो गए हमारी 9,000 से 4,000 और 4,000 के बाद फिर नियोलिथिक कल्चर शुरू हो जाता है। तो ये बात हो गई कुछ डेट्स की, डिफरेंट फेजेस की। अब हम बात कर लें कि किस टाइप की जो टूल्स की बात हो गई, कैसे खाते थे, जीते थे, किस टाइप का एनवायरनमेंट था, इस पे बात हो गई। अब एक शॉर्ट बात हो जाए कि किस टाइप की आर्ट हमको देखने को मिली है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ मॉडर्न लोग ही आर्ट करते हैं, आजकल तो लोग एप्पल पेंसिल से आर्ट बनाने लग गए। पुराने जमाने से आर्ट डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स में डेवलप होती रही है। तो आप पेलियोलिथिक और मीजोलिथिक एजेस का देख लें, उस वक्त भी पेंटिंग प्रैक्टिस की जाती थी। प्री हिस्टोरिक आर्ट हमको कई जगह देखने को मिलती है, खासतौर से जो एमपी की साइट है भीमबेटका, जहां पे पेलियोलिथिक की भी हमको इंडस्ट्री मिली है, एविडेंस मिला है, फॉसिल्स मिले हैं। भीमबेटका में आर्ट के हमको बहुत सारे एविडेंस मिले हैं when it comes to Palaeolithic and Mesolithic age. Again Bhimbetka कहां पर है? एमपी, भोपाल, भोपाल से 45 किलोमीटर अवे। तो ये जो भीमबेटका करके जो साइट है, यहां पे हमको लगभग 500 पेंटेड रॉक शेल्टर्स, और हमने पहले बात की थी रॉक शेल्टर्स क्यों काम आते थे, एनवायरमेंट से बचने के लिए ह्यूमंस उनको यूज कर देंगे सीजनल कैंप्स की तरह। तो लगभग 10 स्क्वायर किलोमीटर में ये साइट फैली हुई है, मतलब काफी लार्ज एरिया है। तो यहां पे जो हमको रॉक शेल्टर्स मिले हैं, पेंटेड रॉक शेल्टर्स मिले हैं भीमबेटका में, पेलियोलिथिक एंड मीजोलिथिक एज के। तो जो भीमबेटका है, इसमें जो रॉक पेंटिंग्स मिली हैं, ये अपर पेलियोलिथिक से मीजोलिथिक एज तक एक्सटेंड करती हुई दिखाई दी हैं। इनफैक्ट कुछ तो ऐसा लगता है कि जैसे रिसेंट टाइम्स की भी हों, लेकिन काफी सब्सटेंशियल नंबर जो हमको ये 10 स्क्वायर किलोमीटर में लगभग 500 रॉक शेल्टर्स मिले हैं भीमबेटका में, एक लार्ज नंबर उसमें मीजोलिथिक आर्ट का भी है। किस टाइप की मतलब इसमें फिगर्स बने हुए, किस टाइप की पेंटिंग रही होगी उस वक्त, क्या बनाते होंगे लोग, फूल, पत्ती, पेड़।
बर्ड्स, एनिमल्स, ह्यूमन बीइंग्स, ये सबसे ज्यादा है। ज्यादातर जो पेंटिंग्स हैं वो बर्ड्स और एनिमल्स की हैं, बट ह्यूमन फिगर्स भी हैं। इसमें यह भी दिखाया गया कि किस तरीके से हंटिंग की जाती थी अपने सबसिस्टेंस के लिए, जीने के लिए। अच्छा, जो पर्चिंग बर्ड्स होती हैं, जो छोटे-छोटे दाने बेसिकली, um, खा के, आजकल तो सिटीज में खैर खत्म ही हो गई है स्पैरो एटसेट्रा, ये हमको देखने को इन पेंटिंग्स में नहीं मिली। तो इस वजह से क्लियर है कि पेंटिंग्स हंटिंग गैदरिंग इकोनॉमी की तरफ इंडिकेट करती हैं। किस टाइप के बर्ड्स को, एनिमल्स को हंट किया जाता रहा होगा, उसके बारे में हमको बताती हैं। किस साइट से मिली? भीमबेटका, एमपी, भोपाल, 45 किलोमीटर्स, 510 स्क्वायर किलोमीटर में फैली हुई साइट है। ये बहुत इंपॉर्टेंट साइट है। पेलियोलिथिक हो, उसकी तीनों सीरीज, तीनों फेजेस, चाहे लोअर, मिडिल, अपर हो, चाहे मीजोलिथिक हो, सारी चीजें भीमबेटका। मैंने भी कभी विजिट नहीं किया, मुझे लगता है किसी दिन मुझे जाके विजिट करके अपनी नॉलेज को एनहेंस करना होगा, खुद की आँखों से देखना होगा। मतलब ये तो क्लासिक चीज है, बहुत कम अपॉर्चुनिटीज मिलती है ऐसी चीजें देखने के लिए। अब हम क्वेश्चन आपसे एक पूछता हूं कि जो अपर पैलियोलिथिक पीपल या अपर पैलियोलिथिक मेसोलिथिक की जो आर्ट हमको भीमबेटका में मिली है, ये लोग आर्ट बनाते क्यों होंगे? सिर्फ आर्ट, जैसे आजकल तो है कि आर्ट मेरा एक स्ट्रेस बस्टर है, जब मैं पेंट करता हूं I feel good, positive energy आती है। या फिर ऐसा भी लगता है कि यार उस जमाने के लोग कहां आर्ट, पेंटिंग, इन चीजों के बारे में सोचते होंगे। तो ऐसा लगता है कि उस वक्त हो सकता है कि ये लेवल ऑफ सोफिस्टिकेशन की वजह से ना पेंट करते हो, एक शौकिया तौर पे ना करते हो, लेकिन उस वक्त के जो रिचुअल्स होंगे, जो सोशल नॉर्म्स होंगे, जो सोशल कॉन्फ्लिक्ट्स होंगी, इनको कैप्चर करने के लिए, रिजॉल्व करने के लिए शायद जो कॉम्प्लेक्सिटीज होंगी वो रिफ्लेक्ट हुआ करती होंगी आर्ट और पेंटिंग के थ्रू। ये भी शायद शो करने की कोशिश की जाती होगी, क्योंकि उस वक्त तो सिंपल सोसाइटीज होती थी। ऐसा भी नहीं कि कोई सोशल हायरार्की बहुत स्ट्रांग हो गई होगी या कोई बहुत कॉम्प्लेक्स टाइप का स्ट्रक्चर बन गया होगा। इसका मतलब सिर्फ शायद उस वक्त के जो लोग होंगे वो ये दिखाना चाहते होंगे कि we exercise control over animals. जो वाइल्ड एनिमल्स हैं इसको हम कंट्रोल करते हैं, हंट करते हैं, खाते हैं, अपना हर्ट करते हैं। क्योंकि हंटिंग उनका प्रिंसिपल सोर्स ऑफ लाइवलीहुड था। तो जैसा इंसान करता है उसी का रिफ्लेक्शन आपको आर्ट में, पेंटिंग में, म्यूजिक में, हॉलीवुड में, बॉलीवुड में, ज्यादातर प्रिंट मीडिया में, सोशल मीडिया में, व्हाट्सएप फॉरवर्ड में, फेसबुक में, इंस्टाग्राम पे, सब पे उसी का रिफ्लेक्शन आपको मिलने लगता है। तो उस वक्त का इंस्टाग्राम रहा होगा हमारी रॉक शेल्टर्स, क्योंकि ये एक अच्छा मैनिफेस्टेशन था कि हम अपनी बात को वहां पे किस तरीके से पेंट कर सके, कार्व आउट कर सके। इन पेंटिंग्स में हमें कुछ human males and females figures भी मिले हैं, एनिमल्स के ज्यादा फिगर्स मिले हैं। जो एनिमल पेंटिंग्स हैं ये रिचुअल के बारे में बताती हैं किस तरीके से हंटिंग में एनिमल्स को यूज किया जाता था। अब धीरे धीरे मेसोलिथिक से हम बढ़ेंगे फिर नियोलिथिक की तरफ और फिर हम बढ़ेंगे हड़प्पन कल्चर की तरफ। हड़प्पन कल्चर आते आते हड़प्पन कॉन्टेक्स्ट में एनिमल पेंटिंग एक कन्वेंशनल मतलब एक नॉर्मल एक नॉर्म बन गया था, कोई खास बात नहीं थी, क्योंकि हड़प्पन सील्स आप देख लेंगे तो बहुत large number of Harappan seals में एनिमल्स के सिंबल्स क्लियरली डिपिक्टेड हैं। अब अगर हम बात कर लें कि इन पेलियोलिथिक एंड मीजोलिथिक कल्चर्स में ह्यूमंस किस तरीके से सोशली ऑर्गेनाइज रहे होंगे, तो ये क्लियर नहीं है, लेकिन ऐसा लगता है कि शायद ये बैंड या प्री बैंड सोसाइटी में रहा करते होंगे। बैंड बेसिकली होता है कि आप करीब 25 के आसपास या 25 या उससे छोटा संख्या में लोग आए और हंटिंग गैदरिंग के लिए इकट्ठा हो जाएं कि भाई हमें मान लीजिए आज वाइल्ड बोर का शिकार करना है, जंगली जानवर का शिकार करना है, 25 लोग एक साथ एक ग्रुप बनाया, गए, अपना शिकार किया, तो साथ में आप शिकार कर रहे हैं, साथ में उस खाने को आप ला रहे हैं, उस खाने का डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं, तो आप में किसी ना किसी तरीके से एक बॉन्ड बन गया होगा, एक बैंड बेसिकली बन गया। ये बैंड फिर अगली जगह जाता है, एक साथ मूव करता है, वहां पे अपने खाने की व्यवस्था करता है, रहता है, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो रफली 25 is a good number, तो शायद ये बैंड में एग्जिस्ट करते होंगे। और ऑब्वियस सी बात है कि जब अलग-अलग बैंड्स अलग-अलग जगह एग्जिस्ट करते होंगे तो उनमें आपस में भी कुछ ना कुछ alliances, mutual exchanges, mutual aid, etcetera etcetera type का होता रहा होगा। तो कई बैंड्स मिलके एक लार्ज ग्रुप शायद बना लेते होंगे। लेकिन ऐसा लगता है हिस्टोरियंस के हिसाब से, एंथ्रोपोलॉजिस्ट के हिसाब से, आर्कियोलॉजिस्ट के हिसाब से कि शायद 500 से ज्यादा लोग, not more than 500 people would be in a group. So 25-25 लोगों के बैंड्स और उन 25-25 के बैंड्स मिला के लगभग एक लार्ज ग्रुप 500 लोगों का। और बहुत सारे ऐसे रिचुअल्स रहे होंगे कि मान लीजिए बैंड ए अलायंस करना चाहता है बी के साथ या सी के साथ या डी के साथ या डी करना चाहता है ए के साथ, इनमें कोई ना कोई ऐसे रिचुअल्स रहते होंगे। जैसे शादी होती है, शादी दो लोगों में कैसे होती है कि जब पंडित जी आएंगे, अपना मंत्र उच्चारण करेंगे, फेरे होंगे, एटसेट्रा एटसेट्रा, कि एक रिचुअल हो गया, अभी शादी हो गई। वरना तो अगर आप लॉजिकली देखें तो वही लड़का है वही लड़की है, लेकिन वो एक रिचुअल उसको सोलोमनाइज कर देता है कि भाई अब एक, एक हमारी परंपरा रही है, इसके बाद माना जाता है कि अब आप दोनों शादीशुदा हैं, अपना गृहस्थ जीवन आप जिए। इसी तरीके से जब इन बैंड्स में उस वक्त अलायंस रहा करती होगी तो किसी ना किसी तरीके का रिचुअल डेफिनेटली रहा करता होगा।
अब ये जो बैंड रहे होंगे उस वक्त के, ये किस टाइप के होंगे? ऐसा लगता है कि ये एक्सोगैमस ग्रुप्स होंगे, मतलब ये आपस में रिलेशंस नहीं बनाते होंगे, ये शायद दूसरों के साथ बनाते होंगे, अपने क्लैन। मतलब इसीलिए हम बोलते हैं ना कि ये तो हमारा कुटुंब है, इसमें हम शादी नहीं कर सकते, इसमें रिलेशनशिप डेवलप नहीं हो सकते, इसमें जितने भी होंगे सब भाई बहन होंगे। तो हम दूसरे बैंड के पास जाते हैं, दूसरे कुटुंब के पास जाते हैं। तो ये एक्सोगैमस ऐसा समझा जाता है। तो रिलेशनशिप्स की बात आई तो ये एक्सोगैमस होंगे, लेकिन जाहिर सी बात है आपस में और बाहर जब हेल्प की बात आती होगी तो आपस में भी हेल्प करते होंगे और दूसरे बैंड से ग्रुप्स के लोगों की भी हेल्प करते ही होंगे। जो अपर पैलियोलिथिक फेज है, तो जितना भी हंट करते होंगे, फूड गैदरिंग करते होंगे, खाना इकट्ठा करते होंगे या सोशल रिचुअल्स होंगे, इस सब में आपस में मिल बांट कर as a group, as a society ये एक्ट करते होंगे। अब जब बैंड्स बन गए और बैंड्स को मिला के ग्रुप्स बन गए, तो आपस में किस तरह कम्युनिकेट करते होंगे? भाई बात करनी, आप 25 लोगों को एक साथ रख रहे हो तो कोई ना कोई तरीका तो होगा, सकता है साइन लैंग्वेज हो, इशारों में बात करते हो, लिख के बात करते हो, कुछ एक्टिविटी से बात करते हो। इस वजह से ऐसा लगता है कि फिर लैंग्वेज का डेवलपमेंट हुआ। तो ये जितनी भी पेंटिंग्स वगैरह हमको मिली हैं, ये मिली हैं upper palaeolithic to mesolithic, hunting gathering, bands, band से ग्रुप्स, और इन सबको फैसिलिटेट करने के लिए लैंग्वेज। लैंग्वेज कम्युनिकेशन का most powerful tool which can hold people together, which can facilitate people to stay together, which can facilitate exchanges, a group, ये डेवलप हुआ होगा इस अपर पैलियोलिथिक फेज के दौरान दोस्तों। अब एक क्विक रिकैप हो जाए इससे पहले कि आज के चैप्टर को खत्म किया जाए। क्रोनोलॉजिकली एज ऑफ अर्थ क्या है? 4600 million years ago. First life कब देखने को मिली अर्थ पे? 3500 मिलियन ईयर्स अगो। पहले ह्यूमंस जो एप टाइप के थे वो पहली बार कब देखने को मिले? 30 मिलियन ईयर्स अगो। कहां पर? South Africa and Eastern Africa. Hominids जो कि ह्यूमन लाइक हैं, हमारे जैसे कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, पहली बार कब देखने को मिले? 6 मिलियन ईयर्स अगो। कहां पर देखने को मिले? South Africa, Eastern Africa. Australopithecus पहला ऐसा कैरेक्टर जिसमें एप्स के साथ साथ ह्यूमन टाइप के कैरेक्टर भी थे। बाइपीडल था, पॉट बेली थी, 400 क्यूबिक सेंटीमीटर क्रेनियम था, five and half to one and half million years ago. India में क्या सीन था? सबसे पुराने फॉसिल हमें कहां मिले?
Shivalik hills, Punjab province of Pakistan, Potwar plateau, जिनको क्या कहा जाता है? रामापिथिकस एंड शिवापिथिकस। ज्यादातर कैरेक्टर किस टाइप के हैं? एप्स टाइप के। काफी कैरेक्टर्स ह्यूमन टाइप के भी हैं। कब क्या डेटिंग है रफली? 2.2 मिलियन ईयर्स। अब लोअर पैलियोलिथिक अफ्रीका में कब शुरू हुई? 2 मिलियन ईयर्स। इंडिया में कब शुरू हुई? 600,000 ईयर्स। होमो हैबिलिस वर्ल्ड में सबसे पहले कब आया? 2 to 1.5 million years. Homo erectus, जिसका cranium 1200 to basically 2000 cubic centimetre large developed cranium था। होमो इरेक्टस मतलब खड़ा भी हो सकता था। 1.8 टू 1.6 मिलियन ईयर्स। उसके बाद होमो सेपियंस 230,000 टू 30,000 मिलियन ईयर्स। और होमो सेपियन सेपियन मॉडर्न मैन जो हम हैं सदर्न अफ्रीका में 115,000। फिर स्टार्ट हो जाता है प्लेस्टोसीन। प्लेस्टोसीन आइस एज कब से शुरू होती है? 2 मिलियन टू 12,000 ईयर्स। और जो होमोसेपियंस है नर्मदा वैली में मिला है उसकी एज क्या है? 700,000। जो होमोसेपियन सेपियंस, क्योंकि बाकी तो हमें कहीं पूरे सब कॉन्टिनेंट में होमोसेपियन सेपियन या मॉडर्न ह्यूमन टाइप का नहीं मिला है, लेकिन फाइन जो केव्स हैं श्रीलंका में वहां मिला है, उनका क्या डेटिंग है? 34,000 ईयर्स। उसके बाद लोअर पैलियोलिथिक एज इंडिया में कब से कब तक है? 600,000 to 150,000 years. Middle palaeolithic age India में कब से कब तक है? 150,000 टू 35,000। लैंग्वेज रफली कब स्टार्ट हुई होगी? अभी हमने बात करी कौन से एज में लैंग्वेज स्टार्ट हुई होगी? जनरली अपर पैलियोलिथिक या एंड ऑफ मिडिल पैलियोलिथिक, लगभग रफली 50,000 years. Upper palaeolithic age India में कब स्टार्ट हुई? 35,000 टू 10,000। और मेसोलिथिक एज जो कि ट्रांजिशन है पैलियोलिथिक और नियोलिथिक के बीच में, नियोलिथिक में डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स के साथ एग्रीकल्चर, मेसोलिथिक में लास्ट में डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स, और पेलियोलिथिक में hunting, gathering etcetera etcetera. Mesolithic 9,000 to 4,000 years. Holocene post ice age, जब आइस एज खत्म हुई, अपर पैलियोलिथिक उसके साथ कोइंसिडेंट है, खत्म होता है, आइस मेल्ट होती है, ग्रासलैंड्स डेवलप होते हैं, डिफरेंट टाइप का फ्लोरा एंड फोना डेवलप होता है। यह है 12,000 ईयर्स टू प्रेजेंट आज तक। तो दोस्तों ये मुझे लगता है कुछ डेट्स रही, लेकिन ये कहानी कंप्लीट नहीं है जब तक मैं आपसे दो क्वेश्चन और ना पूछ लूं। एग्रीकल्चर या प्लांट कल्टीवेशन, प्लांट कल्टीवेशन मैं कहूंगा, एग्रीकल्चर नहीं कहूंगा। प्लांट कल्टीवेशन इंडिया में कब शुरू हुआ? 7000 टू 6000। कहां पे वो साइट मिली? राजस्थान में सांभर में। पैलियोलिथिक मेसोलिथिक की कंबाइंड साइट जहां पे आर्ट पेंटिंग एटसेट्रा हमको मिलती है वो कहां है? भीमबेटका MP Bhopal. Domestication of animals के सबसे पुराने साइंस कहां है? 5000 इयर्स। कहां पर? राजस्थान और आदमगढ़ एमपी में। तो ये दोस्तों हमें ले जाता है हमारे लेक्चर नंबर 7 के एंड की तरफ। मुझे उम्मीद है दोस्तों लेक्चर नंबर 7 आपको पसंद आया होगा। हमारा लेक्चर नंबर 8 जो होगा, इससे पहले हम आपको पहले ही बता दें, वो होगा हमारा नियोलिथिक कल्चर और चालकोलिथिक कल्चर्स को कवर करने वाला। और उसके बाद जो लेक्चर नंबर 9 होगा, फिर कहानी होगी हमारी शुरू, हमारी पहली सिविलाइजेशन, पहले माइलस्टोन जिसका आप कब से बेसब्री से इंतजार कर रहे होंगे, the Indus Valley civilization, the Harappan civilization. और उसके बाद फिर सिविलाइजेशन के बाद सिविलाइजेशन, किंगडम्स के बाद किंगडम्स, राजाओं के बाद राजा, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। हमारा सफर तेजी से आगे बढ़ेगा दोस्तों। With that let's end lecture number 7 here. Hope you like the video. Stay tuned for our next set of videos. Until then, Jai Hind, Jai Bharat.